अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये मेरे पास टाइप सी OTG कनेक्टर है। इसकी प्राइस जो है वो हंड्रेड रुपीज़ है। ये मेटल का बना हुआ है। और जो दूसरा OTG कनेक्टर है वो माइक्रो USB OTG कनेक्टर है, वो प्लास्टिक का है। उसकी प्राइस जो है वो फिफ्टी रुपीज़ है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और चैनल भी सब्सक्राइब कर देना। फ्रेंड्स, ये मेरे पास ट्रांसेंड कंपनी की हार्ड ड्राइव है, तो आप अलग से हार्ड ड्राइव केस परचेज़ करके उसमें भी हार्ड ड्राइव लगा कर तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। केस की प्राइस जो है वो चार पाँच सौ तक मिल जाता है। फ्रेंड्स, itel infinix tecno में सेम तरीका ही होता है OTG connect करने का, और सारे एंड्रॉयड मोबाइल्स में भी तकरीबन सेम तरीका ही होता है OTG connect करने का। फ्रेंड्स, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन होगी मोर कनेक्शन की, तो आपने उसमें चले जाना है। फ्रेंड्स, हो सकता है कि आपके मोबाइल में कनेक्टेड डिवाइस की ऑप्शन हो, तो आपने उसमें जाके OTG की ऑप्शन को ऑन कर लेना है। फिर आपने वापस बैक पे जाना है। फ्रेंड्स, कुछ मोबाइल जो है वो OTG को डायरेक्ट सपोर्ट करते हैं, सेटिंग्स में ऑप्शन नहीं होती OTG ऑन करने की। तो फ्रेंड्स, फिर आपने OTG कनेक्टर लगा लेना है, फिर आपने हार्ड ड्राइव लगा लेनी है। फ्रेंड्स, आपने हार्ड ड्राइव की जो है वो पार्टीशन नहीं करनी, एक ही ड्राइव रखनी है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हार्ड ड्राइव की जो लाइट है वो ऑन हो चुकी है। तो अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि हार्ड ड्राइव जो है वो कनेक्ट हुई है या नहीं। फ्रेंड्स, अभी मैंने फ़ाइल मैनेजर ओपन कर लिया, तो अभी मैं यहाँ पे देखता हूँ कि कनेक्ट हुई है हार्ड ड्राइव या नहीं। तो माई फ़ोन में मैं आ गया हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज शो करवा रहा है, हार्ड ड्राइव शो नहीं करवा रहा। तो अभी मैं आपको मोबाइल की सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, ये ज़रूरी नहीं है जो मोबाइल USB ड्राइव को सपोर्ट करे वो हार्ड ड्राइव को भी सपोर्ट करे, क्योंकि अगर कंपनी की तरफ से सपोर्ट होगी तभी मोबाइल जो है वो हार्ड ड्राइव को सपोर्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, आपने हार्ड ड्राइव परचेज़ करने से पहले एक बार कंफर्म कर लेना है कि आपका मोबाइल हार्ड ड्राइव को सपोर्ट करता भी है या नहीं। फ्रेंड्स, हार्ड ड्राइव कनेक्ट नहीं हुई।